अस्सलाम वलेकुम रहमतुल्लाही वरकातरू खानस अकेडमी के इस तालमी चैलम में आप सबका खुशामदीत है, इस्तक्बाल है देखिए आज जो हमारा टॉपिक है वो है जिग्राफिया जिग्राफिया के हम पेपर हल करने वाले हैं मार्च 2019 का जैसे कि आप देख रहे हैं तो चलिए अच्छी तैयारी के लिए पेपर हल करना शुरू करते हैं हमारा मार्च 2019 का तो स्टूडन्ट पेपर अब आपके सामने हैं मार्च 2019 का अब यहाँ पर खानापुरी जो है सबसे पहले इस तरह से पेपर बैटन आपको बता है उसे सबसे पेपर बैटन है यहाँ पर सही मुतबादिल चुन कर हमें जवाब दोबारा पर्चेव अपना लिखना है ब्राजील का ज्यादातर जो हिस्सा है वो बुलंद जमीन का है तो पहली खानापुरी में जो ऑप्शन फर्स्ट है बुलंद जमीन का है तो ब्राजील का ज्यादा रिस्सा बुलंद जमीन का है इस तरह से लिखना है दूसरी खानापुरी जो यहाँ पर है दूसरी खानापुरी जो यहाँ पर है नमबर तीन, सागवान ये दरख्त खासतोर से डैश जंगलात में पायाता है, तो इसका जो है वो पतजड जंगलात में पायाता है, सागवान की लकड़ी ये सागवान दरख्त, नमबर चार, चाउती खानपुरी, ब्राजील डैश बरामत करने में सरफेरिस ते, यानि सबसे मद्यपरदेश, महराश्ट्र, मिगाले, महरान हाओ, ये रियासत नहीं है, तो इसके लिए जो अलग हो जाएगा, ब्राजील का जनलात में नबतत में शुमर होता है, तो ये तीसरा नहीं आएगा, ब्राजील जो नबतत है वो तीन आएगे, यानि पहला, दूसरा और तीस नमबर तीन ब्रिक्स ये जो तन्जीम है ये रुखन ममालिक ये ब्रिक्स में ब्राजील रश्टिया इंडिया चाइना तो इसमें जो है कौन-कौन शामिल है उसमें कौन नहीं है तो इसमें सौधी अरब नहीं है तो ब्राजील है भारत है चीन है ये तीन है लेकिन ये नहीं है तो इसलिए साओधी अरब यह अलग हो जाएगा नंबर चार जो है यहां पर मुतफर्जूज वो है आबादी पर असरंदाज होने वाले जो मुआफिक अवामिल है वो है सडकों की कमी तो यह जो चीज है वो अलग यहां पर हो जाएगी बाकी सब जो है सवाल नंबर जो त और बलहाल हम आपको 21 वगरा का सेट का भी लिंक दे रहे हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहां से आप इसका सही जुम्ला करके भी लिख सकते हैं तो पहला जो है यहां पर इलाकाई सरे नमताले के दौरा नबातात की ताजात के फर्क को जाहिर नहीं करते हैं ऐसा य दरिया गंगा बर्फानी दरिया जमनोतरी से निकलता है ये जुम्ला भी गलत है नमबर तीन ब्राजील ये मुलक खास तोर से जनूबी निस्व कुर्रे में वाकए हैं जी हां ब्राजील जनूबी निस्व कुर्रे में वाकए हैं और नमबर जो चार है यहां पर ब्राजील के मगरीब इस्से में गुझान इनसानी बस्तियां हैं तो ऐसा नहीं है मगरीब इस्से में गुझान बस्तियां नहीं है वो ब्राजिल की जो मगरीब इस्से है वो गुझान अबादी वाला इस लाका नहीं है वो अमेजोन की वाला इस लाका है वहाँ पर बस्तियां नहीं है तो ये जो जूला है ये गलत है नमबर पांच भारत की तरह ब्राजिल की भी मुखलूत मईशत है नहीं मुखलूत मईशत भारत की तरह ब्राजिल की मुखलूत मईशत नहीं है सरमायदा नमईशत है अब नमबर चाउते का पहरा देखिए यहां पर आपको दिये गए ब्राजिल के नक्षे खाके में उद्राजेल की निशान दई करना है नाम लिखिए और फैरेज भी बनाएए कोई चार नाम लिखना है आपको हम पूरे छेओं आपको बताने वाले हैं आपको सवाल नमबर चार के लिए खाल करने के लिए आपको बगदा एक नक्षा मिलेगा ब्राजिल का और उसमें आपको जो नाम है ये आपको निशान दई करना है पहरा है मारा जो जजीरा है प्रिकोर्डियो नीली ना है और पैंटनाल है और कहत बारा का इलाका है फिर कार्टिंगा है सुनेरा लाइन तामरन जो है ये भी आपको बताना है तो देखिए ये है ब्राजिल का नक्षा और यहां पर आपको हम निशान दई करके पूरा आल्मोस्ट जो यहां पर बोला गया है सवाल नंबर चार के ए में जो पहला है मारा जो जजीरा जो है वो निशान दई देखो यहां होती है यह शुमाल में इस तरह से यह है जो जजीरा मारा जो जजीरा उसके बाद पिकोडी नेलीना यहां पर आते हैं दिख्यास को यह ज़ियरा ही यह भी आपको जो इस तरह से आपको अलग-अलग निशान के जरी रहे है पिकोडी नेलीना बताना है आपको यह पॉइंट नंबर कहता है ở दिंध me Also Is The Pantanoal जो है यहां पर है। नंबर तीन पर यहां से आ से छहां सकते हैं इसको पुल सकता है यहां पर पर आपके बताना है।意म्जियाफ,we chaos, fortune, 2013 का ही, 하ag. पategori को जोगोशा भी बोल सकता है या फिर कायतबरह इलाखा भी बोल सकता है तो आपको इस raceरा से बताना है इसके दर लिशानदी कर देना पो अलग से उर यहाँ पर आपको ज़ाहिर कर देना फेरिस में फिर कारटिंगा कॉटिंगा देखो यह है इसा यहां से यहां तक है आपको निशानद़ी यहां तक नहीं है यह वाली और इसको अलग डिजाइन दे देना है और फैरिस में दिखा देना है फिर सुनेर लाइन तामरिन का जो है वो यह यहां पर आता है सुनेरी तामरिन का जो है वो यहां पर आता है तो इस तरह से आपको स्टार बता के इसमें अशारिया में यानि फैरिस में आपको इस तरह से दिखा देना होगा अब सवाल नंबर चार का बी देखते हैं सवाल नंबर चार के बी में आपको भारत का नक्षा दिया गया है इसक पेज नमबर 65 पर आपके नक्षा दिया गया है यह पेज नमबर 65 किताब का यहीं से लिया गया है और यहां पर हम देखते हैं तो साथ सुतर आपको नक्षा नजर आएगा ताकि आप जवाब भी दे सकें तो चलिए पहला सवाल पढ़ते हैं पहला सवाल है कि यह नक्षा क्य हमने पढ़ रहे हैं सवाल पर्चा हमारे पास भी रखा हुआ है और आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं लेकिन हमें किताब के अंदर जाके 65 पर नक्षा देखना है ताके आसनी से नजर आ सागे अगला सवाल मश्री की साहिल के कोई दो हावायाडों के नाम लिए मश्री की सा नक्षे में किन रियासतों में रेल रास्ते नहीं है तो रेल रास्ते यहां नहीं है जम्मू और कश्मीर में यहां पर रेल रास्ते नहीं है आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है सवाल नमर चार के हिंदुस्तान में जुनूबी रेल रेल स्टेशन का नाम क्या है तो कुमारी है जो सबसे लास स्टॉप तिरुन अंदपूरम के नीचे यहाँ आप देख सकते हैं थोड़ा जूम करो भी इसको नजर आईए हाँ तो यह जो हिस्सा है यहाँ पर जो रेलवे स्टेशन है जुनूबी रेले स्टेशन इसका नाम कन्या कुमारी है अगला सवाल अग जो भी जुम करो भाई तो इसमें जो को नस्सेशन आरहे है वास्कोडी गामा वास्कोडी गामा है ना यह वाला अरचछटा सवाल है कि हिंदूस्तान के shumali hawaih autistic cancer लॉए अड्र का नाम सवाल नमबर पांच जुग्राफियाई वजुहात की यहाँ पे कोई दो करना है चार दिये गए हम चारों आपको इसका सलुशन बताने वाले हैं क्या है सवाल पहला कि भारत के मश्रीकी साहिल पर कुदरती बंदरगाएं कम है देखिए वज़ा सिंपल है कि भारत के मश्रीकी साहिल पर बंदरगाएं कम इसलिए कि भारत के मश्रीकी साहिल दर्याओं के साथ बहे कर आने वाले जो कीचड यानि जिसके गाद कहते हैं उसकी जितमाई कारी से तियार हुआ है मश्रीकी साहिल पर कई मकामत पर गाद का डिल्टा इलागा बन जाता है और भारत के मश्रीकी साहिल के करीब पानी की सतह ज्यादा गहरी नहीं है जबके मगरीबी साहिल के करीब पानी किसाता है निजबतां ज़्यादा गयरी है तो ये वज़ा है कि इसमें बंदरगाएं तुड़ी सी कम है अगला सवाल क्या कहता है? सवाल नंबर दो ब्राजिल के जंगलाद को दुनिया के फेपड़े कहा जाता है बहुत इंपॉर्ट सवाल ये आगे वाले साल में भी पूछा जा सकता है तो सवाल है कि ब्राजिल के जंगलाद को दुनिया का यानि बारानी जंगलाद को दुनिया के फेपड़े कहा जाता है पहला पॉंट है कि ब्राजिल के शुमाली हिस्से में दरियाए अमेजान की वादी के इलाके में घने सदावार जंगलाद पाई जाते हैं और इन बारानी जंगलाद की नबाताद बड़े पैमाने पर माहूल की कारवन डॉकसट के इसको जज़व कर लेते हैं और फिजा में बड़े पैमाने पर अक्सिजन खारिच करते हैं इन बारानी जंगलाद की यह से कारवन डॉकसट की मिकदर कम हो जाती है और इसलिए बारानी जंगलाद को दुनिया के फेपड़े का जाता है यह बहुत ज्यादा मिकदर में वहाँ के जंगलाद आक्सिजन को प्रोड़ेउस करते हैं इसलिए दुनिया के फेपरों से का जाता है बहलाल यह एक हादसे में यह जंगलाद काफी तकरीबन खतम हो चुका है अगला सवाल है कि शुमाल मश्रीकी ब्राजील में बस्तियां गुंजान नहीं है तो जवाब है इसका कि ब्राजील का शुमाल मश्रीकी इलाका बुलंद जमीन के अकब में साया बारा का इलाका है इस इलाके में बारिश सिर्फ छेस सो मिलिमीटर होती है इसलिए ये इलागा कहस जदगान इलाके में माना जाता है, समझा जाता है कम बारिश के सबब इस इलाके का काश्टकारी की तरक्कियां पर नहीं हो सकी इसलिए इस इलाके में मुंतशिर देहाती बस्तियां पाई जाती है यही वज़ा है के शुमाल मशुरी की ब्राजिल में बस्तियां गिंजान नहीं है अगला सवाल, सवाल नंबर चार जो है शुमाली भारत के मैधान लाके में रेल के रास्तों के घणे-जाल नजर आते हैं और शुमाली भरत के मैंदाने लागे में जरात और मुक्तलिफ सन्थों की बहतात है, बहुत बड़े पेमाने पर लोग जरात के पेशेश जुड़े हैं, इस लागे में अश्या को लाने ले जाने और मसाफिरों को एक जगह से दुछ जगह ले जाने के लिए बड़े पाने पर नकलोमावल के जरायब की बहुत जरूरत होती है इसी वज़ासे शुमाली भरत के मैदानी लाके में रेल रास्तों का गना जाल पहला हुआ है यह अब गना जाल पाय जाता है तो इस तरह से जो पांचवे के जो सवाल है जिग्राफिय वजवात की चारों आप्शन हमने सवाल नमर जो छे आता है यहां पर सवाल नमर छे का ए मुझा जेल के आदा दो शुमार की मदद से सादा सुतूनी तरसीम बनाईए और जेल के सवालों के जवाब भी दीजिए दिखे इस तरह से यह जो साल और शहर की आबादी का जो इजाफा है सन दो हजार 1961 से लेके 2011 त यहां पर मालूमात दी गई इसकी बन्याद पर हमें सादा सुतूनी तरसीम बनानी है तो यह जो डेटा है इसकी बन्याद पर कुछ इस तरह से सादा सुतूनी तरसीम बनती है यहां पर आपको पैमाना लिख देना है एक सम बराबर दस साल और वाय मेवर पर आपको लिखन वह शुमार है वह आठरा आता है तो आठरा पर इस तरह से लिजा के आपको यह बना देना है इस तरह से ऐसे और फिर बाद में 1971 का जो है आधी से पॉइंट थी वाली लाइन यानि 23.3 पची से थोड़ा सा नीचे बना देना है और फिर बाद में 1911 से लेके का जो है जो साल है उसमें आबाती जो बड़ी थी एकनो में वो 25.7% हुए था 25.7 यानि यहां से यह वाली लाइन 25.7 पर से तो 0.7 यानि एक बारिक से लाइन के ऊपर थोड़ा सा ले लेड़ेना है फिर आपको सन 2000 का बताना है सन 2001 का 27.8 है तो 27 यानि 25.7 के उपर हादी से थोड़ा ऊपर आदी लाइन यहाँ पर इस तही बना बना देना आ है। सवाल क्या है देखिए आदा तो शुमारों में सालाना फर्क कितना है दस साल का फर्क है नमबर दो किस साल में शहरकारी की रफ्तार सबसे कम थी सबसे कम तो 1971 है यह बहुत कम थी अब सवाल तीसरा है कि किस दहाई में जो शहरकारी की रफ्तार सबसे ज्यादा थी तो वह यह दो हजार ग्यारा सन 2021 से लेके माना जाएगा यहां से बढ़ती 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 दो हजार ग्यारा तक यह बढ़ती ही चली तो यह जो साल है आपको लिखना है तो इस तरह से सवालों की जवाब मुकमल हुए अब आगे बढ़ते हैं हमारा जो सवाल नंबर 6 का A या B कर आते हैं कि मुदर जिल तरसीम का मुशायदा करना है और सवालों की जवाब देना है तो यह आप हल करें या नहीं भी कर सकते हैं हल कर लेते हैं ताके प्रैक्टिस हो जाईगी तो यह तनासुब जिन्स देगा ब्राजिल का और भारत का यह दुनों ग्राफ को देखते आपको यह जो सवालों की जवाब है मुदर जिन्स वाला ग्राफ क्या जाहिर करता है वह यह तनासुब जिन्स जाहिर करता है किस मुल्क में मर्दों की तादत ज्यादा है तो यह है वह सवालों के जवाब ये ब्राजील और भारत की तरासों पे जिन्स वाली है पहले सवाल का जवाब है तरसीम है नमबर दो किस मुल्क में मर्दों की ताज जादा है तो भारत में मर्दों की ताज जादा है सवाल नमर तीन है किस मुल्क में खुवातिन की तादा सबसे जादा है तो वह ब्राजील है जिसमें औरतों की ताद फी हजार मर्दों के जादा है सवाल नमर चार है 2001 में के बाद किस मुल्क में खुवातिन की तादा तीजी से बड़ी है तो 2001 में ब्राजील में खुवाओति में था बणी 30 से बढ़ी है पांचवा सवाल है JOHN 1961 में हंडुस्तान में खुवाओति कितरी थी तो happen में भारत में Sultan 9290 ती आफरी सवाल ये कि मुलक में खुवाओति कीoneyákfa की 4100 तादात यांन यगी 100 से ज्यादा थी तो वही ब्राजील में जो खौतिन है यह उर्टों की फी हजारत आदत यह उससे जादा थी तो इस तरह से जो च्छे सवालों के जवाब यहां मुकमल होते हैं अब सवाल नंबर साथ पर जाते हैं सवाल नंबर साथ है जो मुफसिल सवाल है जो हमारे इस पर्चे का आखरी सवाल है जिसमें चार सवाला थे इलाकाई सहर के दौरान कच्रे को ठीकाने लगाने का इंतजाम किस तरह करेंगे यह पहला सवाल है दो करने होते हैं वाजिसे यहां पर हम चारों की सलूशन आपको दे रहे हैं पहला सवाल को सिलुषन हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ईलाकाई सेर के दौरान कचरे को ठिका लगाने का मुंद्धिल बहुआ करने के लिए बूरीय थेलियां ऐís रएए साहिए ले जाए साहिए三 नबर दो इस खराब खाना वगयरा वगयरा इखटा कर लें इधर उधर नाफिक है। नमबर तीन अलाके में इतलाती बूर्ड या नोटिस बूर्ड वगयरा लगाएं और उसके जरीए साफ सुत्राई के तालुक से लोगों में बेदारी पैदा करें तो उसमें उनकी मालूमत में इधाफा होगा और मुतालिका इलाके में कचरे को ठीकाने लगाने के लिए इस इलाके के इंतजामी अफसरान से असतदा की रहनुमाई में खत्व पकताबत और इंटर्विव के जरीए राबता कायम करें और लोगों में इस तरह से बेदारी पैदा करें अगला सवाल है कि भारत और ब्राजील अपने महलवकू के लिहासे किन बातों में मुक्तलिफ हैं किन बातों में अलग हैं भारत और ब्राजील महलेवकू के लियासे मुंदर जेल फर्क में पाये जाता है इनमें दुनों में नमबर एक भारत का महलेवकू मुकमल तरड़ शुमाल और मश्रीकी निस्व कुररे में है बारत बर्याजम एशिया के जणूचे में बारत बर्याजम अमरिका के शुमाली इस्थे में वाक의 है अगला सवाल है ब्राजील की अबzova पर असरन्दाज होने वाले आवमिल लिखे तो काफी बड़ा ये जवाब है, बहुत सिंपल है, इसमें से छोटे-छोटे पॉइंट आप लिख सकते हैं, नमबर एक पहला पॉइंट आपको लिखना है, ब्राजील की अबववापर असरंदाज करते हैं, नमबर दो, खत इस्तवा के करीब होने के विजए से ब्राजील क जुनुबी इससे में दर्यात बहुत कम होता है, और ब्राजील की अमेजन की वादी तक्रीबन सालना आउसद मापर 2000 mm बारिश होती है, और मश्री की साहले इलाका पर 1000 mm से लिए 1200 mm बारिश होती है, चोड़ चोड़ पॉइंट लिखना एको, ब्राजील की बुलन जमीन के अकब में इन हवाओं की असरात कम होते हैं, और ब्राजील के शुमाल मश्री की इससे में इंतिया कम बारिश होती है, और वहां दर्जारत निजबतन ज्यादा होता है, और यह इस तरह से आप छोड़ चोड़ पॉइंट लिखके आप मास्त बड़े आसानी से हासल कर सकते ह नमबर चार, भारत और ब्राजील में जारी माहीगीरी के पेशे में यकसानियत और फर्क बताईए, देखें, भारत और ब्राजील में जारी माहीगीरी के पेशे में यकसानियत, भारत और ब्राजील के साहिल लाके माहीगीरी के पेशे को फरोग हासल हुआ है, भारत और ब पानी की बाव के विजय से मीटे पानी में माहिगिरी का फरोग महां पर हासिल नहीं हुआ है। ब्राजिल के करीब गरम और सर्द समंदरी रोओं की मिलाब के विजय से बड़े पामाहने पर प्लांक्तन की नेश्नुमा उती है। वैसे प्लांक्तन यह जो नाम आया है यह एक ऐसा पौधा है जो मच्लियों का यह फेवरेट मानने जाता है जहां पर पहुते होते हैं मचलियां बड़े खोब इसे खाती हैं इसलिए मचलिया यहां पर आती है इसलिए माईगीरी को ज़्यादा फरूग हासिल हुआ है तो यह परच्छा यहां मुकम्मल होता है उम्मीद है आपको बहुत अच्छे तरीके से इसका solution है जो अच्छे तरी की समझ में आओगा आप देखते हैं इसको लिग भी सकते हैं वीडियो को रुगा कर अब ये आपके पास महफूज है अब इस वीडियो को जाद साथ आप शेयर करें तमाम तुलबा में ताकि ये घर बठें इसकी practice कर सकें और इसका solution देख सकें औ और हो सकता है इसमें से बहुत सरे सावलात उन्हें एक्जाम में पूछे जाएं और आपको हम इस वीडियो के खतम होने के साथ आपको अल्दोबेस बोलते हैं और आपके एक्जाम के लिए नेक खोईशा देते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए सीखते र शुक्रिया जजा करना